मैनपुरी शहर स्थित सुदीति ग्लोबल एकेडमी के छात्र छात्राओं द्वारा आज़ादी के 75वें अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में विशाल तिरंगा यात्रा का आयोजन किया गया। तिरंगा यात्रा में करीब 1000 फीट लंबा तिरंगा बनाया गया, जो पुलिस लाइन गेट के नजदीक रैली में शामिल हुआ। ये रैली शहर के विभिन्न मार्गों से होती हुई देवी रोड स्थित राजकीय बालिका इंटर कॉलेज पर इसका समापन होगा। इस तिरंगा यात्रा के दौरान पुलिस अधीक्षक मैनपुरी कमलेश दीक्षित ने बताया, ये एक राष्ट्र का प्रतीक तिरंगा यात्रा है, जिसमें 1000 फीट लंबे तिरंगे झंडे के साथ स्कूली छात्र छात्राओं ने तिरंगा यात्रा निकाली, जिसमें हजारों की संख्या में छात्र छात्राओं ने भाग लिया। मनमोहक झांकियों के साथ शहर का भ्रमण किया। तो वहीं पर विद्यालय के वरिष्ठ प्रधानाचार्य डॉक्टर राम मोहन ने बताया, ये एक ऐतिहासिक रैली है। सुदीति ग्लोबल एकेडमी की तरफ से करीब 2000 की संख्या में छात्र छात्राओं ने रैली में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। आज हम उन वीर सपूतों की याद में आज़ादी के 75वें अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में तिरंगा रैली का आयोजन किया जा रहा है। कार्यक्रम को संबोधित करने पहुंचे कारागार मंत्री उत्तर प्रदेश धर्मवीर सिंह प्रजापति ने विद्यालय के छात्र छात्राओं का धन्यवाद ज्ञापित किया।
तिरंगा यात्रा बड़ी निकाली गई, क्या पूरा कार्यक्रम था?
आज़ादी के अमृत महोत्सव पर सुदीति ग्लोबल स्कूल द्वारा जो तिरंगा यात्रा निकाली गई है वो अपने आप में एक ऐतिहासिक है, अद्भुत है, अकल्पनीय है। इस तरह की यात्रा की किसी ने कल्पना नहीं किया होगा जिस तरह से आज उनके द्वारा किया गया है। ये हमारे आज़ादी के उन सपूतों के लिए जिन्होंने अपनी कुर्बानी दी देश की आज़ादी के लिए, इससे अच्छी श्रद्धांजलि नहीं हो सकती है। और आज उन्होंने वो कर दिखाया जो कभी किसी ने सोचा नहीं होगा कि इस तरह से भी रैली निकाली जा सकती है। आज स्कूल कॉलेजों के बच्चों द्वारा जो दृश्य प्रस्तुत किए गए हैं वो अत्यंत लुभावने हैं और जनता में राष्ट्रीयता की भावना से ओत-पोत करने की से लेकर के है। और एक अपने आप में एक ऐतिहासिक 1 किलोमीटर का इन्होंने तिरंगा भी लगाया हुआ है जो एक रिकॉर्ड सा है।
सर, आज जनपद में तिरंगा रैली निकली है सर, क्या कहना चाहेंगे सर?
देश के लोकप्रिय प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी ने देश से आह्वान किया है कि हर घर तिरंगा, हमारा राष्ट्रीय ध्वज, इसका मान सम्मान हमारा सभी देशवासी करें, अपने घर पे लगाएं और आज़ादी का अमृत महोत्सव पूरा देश मनाए। उसी के तहत यहाँ एक तिरंगा यात्रा का कार्यक्रम अब आप देख रहे होंगे, हजारों बच्चे तिरंगा लेकर के भारत माता के रूप में, कोई किसी रूप में यहाँ खड़े हैं और मैं हृदय से इन बच्चों का अभिवादन करता हूँ और आपके माध्यम से उत्तर प्रदेश की जनता से आह्वान करना चाहता हूँ कि हर बार हमारे प्रधानमंत्री का जब जब आह्वान हुआ है, देश की जनता खड़ी हुई है उनके साथ। इस बार भी देश की जनता उनके साथ खड़ी है। हृदय से उनका आभार व्यक्त करता हूँ और आपसे और सबसे निवेदन करता हूँ कि तिरंगा का सम्मान करते हुए हर घर पर तिरंगा दिखाई दे। माननीय प्रधानमंत्री और माननीय मुख्यमंत्री का जो सपना है वो सब हम लोग पूरा करें, हमारा भी उसमें योगदान हो, ये निवेदन सबसे करना है।
सर, ऐसे कार्यक्रम के माध्यम से क्या संदेश जाएगा सर?
पूरा देश आज आज़ादी के अमृत महोत्सव में एक साथ खड़ा हो गया है पूरा देश। देखेंगे आप तो सोशल मीडिया हो चाहे कहीं भी हो, दिखाई देता है राष्ट्रभक्ति में गर्व महसूस होता है। अभी प्यारे बच्चे जब भारत माता की जय और वंदे मातरम बोल रहे थे तो गर्व महसूस होता है।
क्या संदेश देना चाहते हैं देश को?
ये जो विश्व के अद्भुत तिरंगे का जो दृश्य है और इसके साथ में तमाम बड़ी अद्भुत झांकियां हैं। 1000 फुट का जो ध्वज सुदीति ग्लोबल की तरफ से हमारे डॉक्टर राममोहन जी ने जो अथक प्रयास किया है और उनकी टीम ने, उसके लिए मैं पूरे मैनपुरी क्षेत्रवासियों को और डॉक्टर राममोहन जी को बहुत बहुत धन्यवाद और साधुवाद देना चाहता हूँ।
ऊपर ऊपर करो।
मुझे लगता है भारतवर्ष का ये अद्भुत दृश्य है। पूरे भारत में आज़ादी के 75वें वर्ष पर ये कार्यक्रम मनाए जा रहे हैं, लेकिन मुझे आज के दृश्य को देख करके लगता है कि भारतवर्ष का हमारे मैनपुरी में अद्भुत दृश्य उभरा है और पूरा भारत हमारे इस दृश्य से प्रेरणा लेगा।
क्या संदेश देता?
कि हमारे ये जो आज का दृश्य है ये राष्ट्रभक्ति का संदेश देता है। हमारा तिरंगा अद्भुत है, समस्त विश्व के ध्वजों से सर्वोपरि तिरंगा है हमारा। और इस तिरंगे के लिए हमारे पूर्वजों ने और हमारे वर्तमान में जो हुतात्मा है उन्होंने अपने प्राण न्यौछावर किए इसकी रक्षा के लिए। आज सियाचिन में खड़े होकर जब हम आधी रात्रि में नवंबर और दिसंबर की महाठंड में आराम से आप सोते हैं, तो इस तिरंगे की रक्षा के लिए हमारे भाई सियाचिन में -30 और 35 डिग्री में इस तिरंगे की रक्षा करते हैं। तो हम आज सबको नमन करते हैं, सभी हुतात्माओं को नमन करते हैं, अपने पूर्वजों को नमन करते हैं, राष्ट्र को नमन करते हैं और ऐसे कार्यक्रम राष्ट्र के लिए समर्पित हैं।
सर, आज विद्यालय की तरफ से एक ऐतिहासिक रैली जो कि मानी जा रही है आज की, क्या कहना चाहेंगे सर?
देखिए, जब मैं मेरे अंदर देशभक्ति तो अपने पिताजी ने, मेरे पिताजी ने भरी है, मैंने अपने बेटे के अंदर भरी है और मेरे बच्चे जितने भी सुदीति ग्लोबल एकेडमी के सब देश से बहुत प्यार करते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना एक अलग कुछ किया जाए। हमने खोज करी तो पता चला अभी तक केवल 500 फुट लंबा झंडा ही कोई निकाल पाया। तो हमने 1000 लंबा फुट झंडा से भी बड़ा, 1000 फुट से बड़ा झंडा, राष्ट्रीय तिरंगा झंडा निकाला और जिसका नाम गिनीज वर्ल्ड बुक में आएगा, लिम्का वर्ल्ड बुक में आएगा। इससे हमने मैनपुरी के सभी भाइयों को और बहनों को ये संदेश दिया है कि अगर हम कुछ करना चाहें तो हम कुछ भी कर सकते हैं। मैं आज आभारी हूँ अपने विद्यालय के सभी अध्यापक, अध्यापिकाओं, प्यारे बच्चों का कि उन्होंने इतनी भरी धूम में भी सबको निकलकर पूरा मैनपुरी को भारत के तिरंगे रंग से भर दिया है। और हम सब धन्यवाद देते हैं जिला प्रशासन का, उन्होंने बहुत सहयोग दिया। भारत माता की।